12 जून, अभी उरिशा में कुछ-कुछ थानपार, heat wave and hot weather conditions prevail कर रहे हैं हाइस्ट maximum temperature पिस्टे 14 गोंटा में था बरगार बोलांगीर में 44.5 degree Celsius शोनपूर में था 44.3 degree Celsius, हमारा भोबनेश्टर में सीटी में था 42.6 degree Celsius थान्डर स्टाम लाइटिनिंग का साथ बारिश भी एक दो जागा करके हुआ है किंदर परडिस्ट का आउल में हाइस्ट बारिश्था 17.0 mm उसका बाद भाद्रग डिस्ट का भाद्रग में 12.8 mm भावानी पात्ना कलहने डिस्टिक्स में 11.6 mm और अभी फोर्कास्ट हमारा जो है अगला पांस दिनी हीट वेप कंडिशन्स रहने का सम्मावना है नेक्स्ट 24 आउर्स में हमारा नॉर्थ इंटरिश्था का शावी डिस्टिक्स शन्पूर, भौध, बुलांगीर, नौयगार, खुर्दा, कोटो किसमें कुस-कुस थान पार बाखी डिस्टिक्स का भी एक-दो जागा करके हीट वेप कंडिशन्स रहने का चांसिस है, नॉर्थ इंटरिश्था में सीवीएर हीट वेप भी होने का चांसिस है आगला दो दिन में हीट वेप बहुट वेदर कंडिशन्स सीवीएर हीप टो सीवीएर हीट वेप रहने का चांसिस है पिर 13-14-15 में भी हवारा हीट वेप मिली इंटी रिशा में का डिस्टिक्स में रहने का चांसेस है और थंडा स्टाम लाइटिनिंग का शाथ बारिश का भी पसेबिलिटी है एक दो जागा करके 14 में स्लाइटली बारिश इंकेज करने का चांसेस है उसमें साँत डिस्टिक्स में कुस-कुस थानापर रिशा में 1-2 राका करके बारिश थंडा स्टाम लाइटिनिंग का स्टाम लाइटिनिंग का साथ होने का चांसेस है थन्डर स्टाम लाइटिनिंग के साथ गस्ती सार के सुईन भी 30-40, next 24 hours में कुछ डिस्टिक्स में होने का चांस है, 14th में साथ उरिशे का डिस्टिक्स, नौर्थ का उरिश्खा भी एक दो डाग में होने का चांस है, भोबनेशार सीटी में, भोबनेशार सीटी में आज मैक् क् उत्सले झाल उरिशे का चांस